अंग्रेजी का शब्द है रिलीजन। रिलीजन शब्द बना है रेलिगियर से, और रेलिगियर का अर्थ आपको पता है क्या होता है? रेलिगियर का अर्थ होता है टू रीयूनाइट, टू रीज्वाइन, यानी फिर से जुड़ जाना, फिर से एक हो जाना। किसके साथ? उस मूल स्रोत के साथ जहां से हम आए हैं, जहां से सब कुछ निकला। उस मूल स्रोत के साथ एक हो जाने की विधा का नाम धर्म है। उससे एक कैसे हो जाए, उससे कैसे जुड़ जाए। और आप हैरान होंगे जानकर कि योग का भी यही अर्थ होता है, यानी मूल स्रोत के साथ इस अस्तित्व की जो मूल ऊर्जा है उसके साथ एक हो जाना, उसके साथ जुड़ जाना। और एक चौंकाने वाली बात आपसे कहना चाहता हूं, प्रेम का भी यही अर्थ होता है। प्रेम का अर्थ क्या होता है? प्रेम का अर्थ होता है किसी के साथ एक हो जाने की गहरी चाह, किसी के साथ एक हो जाने की गहरी प्यास। ये जो एक हो जाने की प्यास है, ये मूलभूत प्यास है हमारे भीतर। जब किसी के साथ एक हो जाने की प्यास गहराती चली जाती है तो अंत में तृप्ति तब तक नहीं होती जब तक कि अपने इस मूल स्रोत के साथ एक हो जाने की अवस्था उपलब्ध नहीं हो जाती है। इसीलिए कहते हैं लव इज गॉड, इसीलिए कहते हैं प्रेम ही है प्रभु, प्रेम ही परमात्मा। अब प्रश्न उठता है, किसके साथ एक हो जाने की प्यास? अस्तित्व की मूल ऊर्जा के साथ, जहां से हम आए हैं उस मूल स्रोत के साथ एक हो जाने की चाह, एक हो जाने की प्यास। उसी को हमने धर्म कहा, उसी को हमने रिलीजन कहा, उसी को हमने योग कहा, उसी को हमने प्रेम कहा। तो सच्चे अर्थों में धर्म का दूसरों से कोई संबंध नहीं है, कोई मतलब नहीं। धर्म का अर्थ है अपने भीतर कुछ ऐसा परिवर्तन, कुछ ऐसा रूपांतरण, कुछ ऐसी व्यवस्था पैदा करना जिससे हम उस अस्तित्व की अनंत ऊर्जा से संबंधित हो जाएं, दूसरे से कोई मतलब नहीं। और जब व्यक्ति स्वयं के अंदर परिवर्तन करता है मूल ऊर्जा से जुड़ने का, तो अपने आप अहंकार छूटता है। जब व्यक्ति के जीवन का केंद्र दूसरे लोग नहीं होते हैं, स्वयं को जीवन का केंद्र बना लेता है कि स्वयं अपनी मूल ऊर्जा से जोड़ने का, तो अहंकार अपने आप गिरने लगता है, अहंकार अपने आप विसर्जित होने लगता है। इसीलिए कहते हैं कि अहंकार धार्मिक होने का उल्टा है। मिशनरी होना धार्मिक होना नहीं है, क्योंकि जितने मिशनरी हों, चाहे वो क्रिश्चियन मिशनरी हैं, चाहे वो हिंदू मिशनरी हैं, चाहे इस्लामिक मिशनरी हैं, चाहे यहूदी मिशनरी हैं, सबका काम क्या है? दूसरे को हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई बनाना। ये धर्म का मतलब हुआ ही नहीं। हम तो दूसरों पर ऊर्जा को केंद्रित कर रहे हैं, दूसरों को हिंदू बना रहे हैं, मुस्लिम बना रहे हैं, सिख बना रहे हैं, ईसाई बना रहे हैं, या दूसरों को कुछ भी कर रहे हैं। ये धार्मिक होना कोई सामाजिक कृत्य नहीं है, क्योंकि धार्मिक होने का अर्थ है मूल स्रोत से जुड़ने की दिशा में सक्रिय होना। इसीलिए जिन्होंने जाना, जिन्होंने पाया, उन्होंने चीख चीख कर सारी दुनिया को जगाने की कोशिश की, तुम जो कुछ भी धर्म के नाम पर कर रहे हो वो कृत्य धार्मिक कृत्य नहीं है, उसका धर्म से कोई मतलब नहीं है। वो सिर्फ एक सांस्कृतिक रीति रिवाज, प्रथा या परंपरा कही जा सकती है, लेकिन धर्म का उससे कोई लेना देना नहीं है।